हेलो फ्रेंड, मैं रेखा Meher Garden से आपका स्वागत करती हूँ दोस्तों। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और गार्डनिंग में मस्त होंगे। और क्या कहूँ दोस्तों, समर गार्डन आने वाला है, समर सीजन, और समर गार्डन को हम किस तरह से फूलों से तैयार करें। ये मेरा पिछले साल का समर गार्डन है जो कि पूरा फूलों से भरा हुआ था। तो आज मैं कुछ ऐसे प्लांट बताऊंगी जो कि आप कटिंग से, सीड से और नर्सरी से लाके लगा सकते हैं। और जो ये जो प्लांट हैं बहुत ही कम केयर में चलते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आप कौन-कौन से प्लांट अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं समर में, जो कि आपका जो विंटर गार्डन है उसकी कमी को महसूस ना होने दे। तो ये देखिए कितना प्यारा फूल खिले थे। नेक्स्ट प्लांट नंबर वन पर जो प्लांट मैं आपसे शेयर करूंगी बोगनविलिया। दोस्तों बोगनविलिया बहुत ही सुंदर प्लांट होता है, कटिंग से लग जाता है, इजी टू ग्रो है। और नर्सरी में भी दोस्तों पचास रुपये से मिनिमम पचास रुपये बीस रुपये में मिल जाता है। नेक्स्ट प्लांट आप देख रहे हैं पोर्टुलाका। दोस्तों बहुत ही सुंदर कटिंग से लगने वाला समर का बहुत ही अच्छा प्लांट होता है जो कि आप अपनी गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर कलर में आता है। ये मेरे नेक्स्ट ईयर का समर गार्डन है जो कि फूलों से भरा हुआ था। तो वही मैं आपसे शेयर करूंगी कि आप पोर्टुलाका या मॉस रोज़ को अपने गार्डन में कटिंग से लगाएं। नेक्स्ट प्लांट है पर्स पर्सलिन। दोस्तों पर्सलिन बहुत ही सुंदर फूलों से भर जाती है। अगर आपने हर जगह पर्सलिन लग जाती है, कम पानी देने की ज़रूरत होती है, डिफरेंट कलर में होती है, तो पर्सलिन को ऐड करें। नेक्स्ट प्लांट आप देखेंगे दोस्तों है नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों रोज़। रोज़ को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, तो रोज़ को भी अपने लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों चंपा। चंपा की कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। चंपा बहुत ही प्यारा और बहुत ही सुंदर सुंदर कलर में आता है, वाइट चंपा, रेड चंपा, येलो चंपा। तो आप चंपा को भी अपने गार्डन में कटिंग से लगा सकते हैं। इसकी कटिंग आप देखेंगे बहुत आसानी से लग जाती है, थोड़ा कम पानी देना पड़ता है चंपा प्लांट को, तो कटिंग बहुत अच्छे से लग जाती है और पूरी गर्मी फूल देता रहता है ये प्लांट। देखिए कि कीड़े कैसे आ जाते हैं प्लांटों पर दोस्तों। तो आप भी अपने गार्डन में चंपा प्लांट को ज़रूर ऐड करें। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों कनेर। कनेर को भी आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। समर के लिए बहुत ही सुंदर प्लांट होता है। इसमें कई कलर आते हैं, रेड, वाइट, येलो।
ऑरेंज, यहाँ पे ये देख रहे हैं आप, ऑरेंज है मेरा, बहुत सुंदर फूल खिलते हैं इसमें, तो आप समर में इसको भी ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों संध्या मालती, इसको फोर ओ क्लॉक भी बोलते हैं। सीड से बहुत आसानी से लग जाता है, सीड से ग्रो होने वाला ये प्लांट एक बार आपके गार्डन में आ गया ना दोस्तों तो बिल्कुल भी नहीं जाता है। जहाँ जहाँ इसके सीड बिखर जाते हैं, चारों तरफ ही इसके सीड गिर जाते हैं, मटर के जैसे इसके सीड होते हैं, तो आप इसको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों गोरी चोरी, इसको टिकोमा, येलो टिकोमा भी बोलते हैं। इसको भी आप अपने समर गार्डन में ज़रूर लगाएं, बहुत ही आसान है, कटिंग से लग जाता है और नर्सरी में पचास रुपये में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट प्लांट है यूफोरबिया मिली। ये जो प्लांट है दोस्तों, ना समर ना ठंडी ना बरसात, सब में इसके फूल आते रहते हैं। इसके फूल कभी भी गार्डन से जाते ही नहीं है, कटिंग से लग जाता है। नर्सरी में पचास रुपए का ये प्लांट मिल जाता है, तो आप इसको ऐड करें। यहाँ पे है जिट्रोपा, जिट्रोपा भी बहुत आसानी से कटिंग से लग जाता है, कटिंग से लगाया हुआ ये प्लांट है और बहुत सुंदर इसमें फूल दिए हुए हैं, तो जिट्रोपा को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और समर गार्डन की बात हो और gudhal की बात ना हो, हिबिस्कस, देसी हिबिस्कस से भर जाता है समर गार्डन, तो आप अपने गार्डन में देसी हिबिस्कस को समर में ज़रूर लगाएं। हाइब्रिड में तो थोड़े फूल कम हो जाते हैं, पर दोस्तों देसी gudhal है, बहुत अच्छे से फूल खिलते रहते हैं। यहाँ पे भी दो, दोस्तों देसी रोज़ लगा है, तो देसी रोज़ को आप अपने गार्डन में अगर फूल चाहते हैं समर में, तो देसी रोज़ को भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। भर भर के कलियाँ अभी शुरू हो गई हैं दोस्तों, तो इसको भी अपने गार्डन में लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है गोल्फीना। दोस्तों बहुत सुंदर फूल आते हैं, एक बार आपके गार्डन में आ गया तो फिर नहीं जाएगा। समर में बहुत सुंदर इसके फूल आते हैं, सीड से बहुत आसानी से दोस्तों लग जाता है, तो ज़रूर लगाएं। नंबर और नेक्स्ट प्लांट आप देखेंगे मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड समर का मैरीगोल्ड को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें, कटिंग से भी लगा लें और अगर आपके पास सीड पड़े हैं तो अभी भी इनको डाल दें, बहुत अच्छे से इसमें सीड की जर्मिनेशन हो जाएगी। देश दोस्तों बोगनविलिया में देखिए अभी से इसमें फ्लावर आने लगे हैं, समर की शुरुआत हुई और बोगनविलिया फूलों से भर जाने वाली है, तो इसको आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें, बहुत आसानी से लग जाती है। नेक्स्ट प्लांट आप देख रहे हैं, नेक्स्ट प्लांट है बिनका, देसी बिनका आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। हाइब्रिड सदाबहार भी आता है। दो दोस्तों सदाबहार कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। मेरे पास दो देस, देसी कलर के सदाबहार हैं, एक वाइट है और एक ये जो पिंक मैजेंटा है तो आप अपने गार्डन में इसको भी ऐड कर सकते हैं। सीड से लग जाता है दोस्तों। एडेनियम को भी आप अपने समर गार्डन में ऐड कर सकते हैं। समर का बहुत सुंदर फूल देने वाला प्लांट है एडेनियम। दोस्तों एक बार अपने गार्डन में लगा लोगे, ये सीड से भी लग जाते हैं और दोस्तों कटिंग से भी बहुत आसानी से लग जाते हैं। नर्सरी में दोस्तों आपको मिनिमम सौ रुपये का ये प्लांट मिल जाएगा, पर एक बार आप लाओगे तो सालों साल आपके गार्डन में ये रहेंगे, गुच्छों में फूल देते हैं और अभी भी इनमें बहुत सुंदर सुंदर से फूल आ रहे हैं, तो इसको आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट प्लांट आपसे शेयर करूंगी जो है कि दोस्तों वो है कि रात रानी। दोस्तों रात रानी को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। रात रानी फूलों से भरी होती है, खुशबू का भंडार होती है। अगर इसको आपने अपने गार्डन में लगा लिया तो रात में इसके फूल खिलते हैं और खुशबू तो इतनी होती है कि पूरा पूरा सराउंडिंग आपके चारों तरफ ही इसकी फूल की खुशबू रहती है। नेक्स्ट प्लांट है अपराजिता, बहुत ही शुभ प्लांट माना जाता है और दोस्तों नीले कलर का फूल खिलता है अपराजिता। अपने गार्ड समर गार्डन में इसको आप ज़रूर ऐड करें, समर में बहुत सुंदर फूल देते हैं। ये तो अभी भी मेरे पूरे विंटर इसमें फूल आए हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्लांट है कॉस्मोस, इसको भी आप अपने समर गार्डन में ऐड कर सकते हैं। जितने प्लांट आपके विंटर में होते हैं उससे ज़्यादा समर में भी फ्लावर आने वाले प्लांट होते हैं। ये है दोस्तों बालसम। बालसम को आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें, बहुत ही सुंदर सुंदर फूल आते हैं। बीस रुपये का एक प्लांट नर्सरी में मिल जाता है, तो आप ज़रूर लगाएं। नेक्स्ट प्लांट है मधुमालती, सॉरी मधुकामनी है दोस्तों। ये बहुत सुंदर फूल आते हैं, वाइट कलर के फूल होते हैं मधुकामनी में। और दोस्तों एक बार आप अपने गार्डन में ले आएंगे तो इसके आ, कई साल तक ये प्लांट रहता है। तो और इसकी कटिंग भी दोस्तों बारिश में लगा सकते हैं या फरवरी माह में भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। और सीड से बहुत आसानी से ये प्लांट लग जाता है, तो आप मधु कामनी को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। अगर आपको खुशबू पसंद है तो इस प्लांट को लगाना मत भूलना, बहुत ही सुंदर फूल आते हैं और सीड इसके रहते हैं तो सीड से भी ये लग जाता है। नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों मॉर्निंग ग्लोरी। दोस्तों जैसा नाम है इसको, सुबह ही ये बहुत सुंदर फूल खिलते हैं, जैसे ही धूप आती है इसके फूल मुरझा जाते हैं, सीड से लग जाता है। ये कई कलरों में आता है, नीला, मजेंटा, सीड से लग जाता है। बेलनुमा प्लांट होता है, तो इसको आप अपने गार्डन में ज़रूर लगा सकते हैं। एनुअल क्राइसेंथेमम सीड से ग्रो होने वाला प्लांट है, कटिंग से भी लग जाता है दोस्तों। नर्सरी में दस रुपये में प्लांट ये मिल जाता है। ये मेरे सीड से ग्रो हुए हैं एनुअल क्राइसेंथेमम, जो कि अब इसमें बर्ड्स भी दोस्तों बनने लगी हैं, छोटी छोटी बर्ड्स आ गई हैं। ये यहाँ पे मैंने सीड डाले थे, यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें सीड की जर्मिनेशन एक हफ्ते के अंदर ही अंदर इसमें सीड की जर्मिनेशन हो जाती है। नेक्स्ट प्लांट है ग्लैडिया। दोस्तों ग्लैडिया को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें।
ये कई कलरों में आता है, पूरा गार्डन फूलों से भर जाता है। ग्लेडिया के फूल और सीड से भी लग जाते हैं, तो इसको भी लगा सकते हैं। और बहुत ही सुंदर डिफरेंट कलर के फूलों की कमी को महसूस ना कर देने वाला ये प्लांट है कोलियस। कोलियस को कटिंग से बहुत आसानी से आप लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर शेड में ये कोलियस आपको मिल जाएंगे। तीस रुपये का ये प्लांट मिल जाता है। एक बार आप अपने गार्डन में लाएंगे तो सालों साल चलेंगे। ये मेरी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक और share and subscribe. Bye bye.